जहिन नमस्कार दोस्तों अगर आपकी एज 18-25 साल के बीच में ध्यान से सुन लिजे अगर आपकी एज 18-25 साल के बीच में अगर आप OBC से तो 3 साल और एड कर लिजे S.E.S.T. 625, 5 साल और एड कर ली दिये ये जो मैं क्राइट एरिया बता रहा हूँ ये है दिल्ली पुलिस के लिए दिल्ली पुलिस पर लगबग आप सभी को पता होगा 7500 पोश्ट पर वेकेंसी आने वाली है जिसके फोरम 1 सितंबर से भरे जाएंगे 1 सितंबर जान रखना 1 सितंबर से 31 सितंबर तक इसके फोरम बरे जाएंगे और इसकी जो एक्जाम डेट है वो भी बता गई है कि 9 दिसंबर में इसके एक्जाम होंगे और 9 दिसंबर में कौन-कौन सी डेट कोगे ये भी किलेर हो चुका है अगर आप तयारी करना चाते हैं इसकी जान रखिए बहुत सारे बच्चे ओनलाइन के मादे में पसके अच्छे से तयारी नहीं कर पाते हैं अगर आपको अच्छे से तयारी करने है अपना सेलेक्शन लेना है तो आप हमारे अकेडमी आ सकते हैं इसमें आपके पेपर पास कराने की अगर आपका सपना है ते लिए पुलिस को जोईन करने का लाड़ो इससे पेज़े अकेडमी के पुराने परिणाम भी आज देख सकते हो आर्मी पेपर में भी हमारे अगर आपके परिणाम देखने हैं मैं किल ओनलाइन नहीं आप अकेडमी में आके ओफ लाइन का रिकोर्ड भी देख सकते हैं एडविशन पॉम के साथ में अलग से केवे मिल जाएंगे आप पहले उनको चे कर लिजे कोल करके चे कर लिजे उनके घर पर कोल करने की आपको पर तो या एक सितंबर तक अगर आपकी एज एक सितंबर तक अगर आपकी एज अठारा साल कम से कम और मेक्सिमम आप एस्टी केटेगरी तो 30 साल अगर आप जनरल केटेगरी से हैं तो 25 साल अगर एज में छूट नहीं मिलती है अगर एज में छूट मिल जाती है तो एक दो साल बढ़ाई भी जा सकती है ठीक है लाड़ो अभी से तैयारी करनी होगी आपको तभी आप दिल्ली पुलिस में अपना नंबर पका कर पाओगे और हाँ एक ही जो दिल्ली पुलिस की मेरिट स्टेट वाइज नहीं आती है सेंटर गोर्रमेंट की एक साथ मेरिट लगती है इसलिए ये भी फाइदा है आपको कि अलग-अलग सेट के वज़े से सीटों को डिवाइडेशन नहीं मिलता है तो जो जितनी तैयारी करेगी करेगा उतन ही जल्दी मुकाम पालेगा इस पे इसलिए लड़कियों के लिए तो बहुत ही जबरदस्ट वेकेंशी है क्योंकि इस वेकेंशी में लड़कियों के लिए तीन हचार पत है जो की बहुत ही बड़ी बात है S.S.E.G.D. की पचास जार की वेकेंशी में भी तीन हजार पोस्ट नहीं होती इसमें 20,000 पोस्ट हैं लड़कियों को तो लाइसेंस की भी जुरुरत नहीं है लड़कों को जुरुरत है हाइट भी सुन लेना दिली पुलीस में जो लड़का तयारी कर रहा हुसकी हाइट 170 cm कम से कम होनी चाहिए अगर वो एस्टी के तेगरी का है तो 162 cm होनी चाहिए लड़कियों की हाइट 157 cm होनी चाहिए अगर वो एस्टी के तेगरी की है तो 152 cm होनी चाहिए यह हाइट का कराई तेरिया है जिसमें एक और प्लस पॉइंट आपको जुर जाता है कि इसका जो फिजिकल है वो भी थोड़ा सा टफ है लेकिन फिजिकल के तयारी भी आपको हम कराएंगे उसको भी पास हम कराएंगे अगर आपने पेपर में नमबर मार दिया एक बात और बता देता हूँ कि अभी से बेच शुरू होंगे बेच बेच में एड़ुशन नहीं मिलेंगे या एड़ुशन भी रहेंगे तो वो गारंटी बेच नहीं रहेगा वो सिर्फ एक अभ्यास बेच रहेगा जिसमें आपकी मेनत दिशाइड करेगी आप लगोगे कि नहीं लगोगे लेकिन हाँ अगर अभी आप जोईन करते हैं केड़ भी तो मैं गारंटी देता हूँ आपके पेपर पास कराने की ठीक है लाड़ो अच्छा है हिंद